Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं neat roots. और आज की सेशन में हम लैब सेटअप करने वाले हैं। So without making any delay let's continue. तो सबसे पहले हमें गूगल पर आ जाना है अपने, और यहाँ पर हमें अपना VMware download करना है। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, या फिर आप डायरेक्टली गूगल पर जाकर VMware workstation search कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आपको प्रो डाउनलोड नहीं करना है, आपको नॉर्मली डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर प्रोडक्ट्स में जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपको मैकबुक के लिए चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करके जा सकते हैं, और अगर आपको विंडोज़ के लिए चाहिए तो यहाँ प्रो भी ले सकते हैं और सिंपल भी ले सकते हैं। तो हम सिंपल पर ही जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद डाउनलोड फ्री पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास है VMware workstation player, तो हमें सिंपली यहाँ पर गो टू डाउनलोड्स में जाना है और यहाँ पर जितना आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है जितने बिट का उतना ही चूज करके आपको डाउनलोड करना है। तो हम डाउनलोड करने वाले हैं workstation player for Windows 64 bit. तो यहाँ से हम डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पर सेव पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद हम चलते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर में। ये रहा हमारा VMware player, तो इसको हम इंस्टॉल करते हैं। डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको परमिशन मांगेगा इंस्टॉल करना है या नहीं। उसके बाद आपको यस पे क्लिक कर देना है और ये इंस्टॉलेशन के लिए स्टार्ट हो जाएगा। हम इन सबको मिनिमाइज कर देते हैं। सभी टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉल विंडोज़ हाइपरविजर प्लेटफॉर्म को ऑटोमेटिकली क्लिक कर देते हैं, नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ से अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं आपको कहाँ पर इंस्टॉल करना है। तो इसको हम डायरेक्टली अपने प्रोग्राम फाइल्स में इंस्टॉल करने वाले हैं। ओके कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करें। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आपको डेस्कटॉप पर शॉर्टकट चाहिए या फिर आप सिंपली सर्च बार से सर्च करके उसको रन कर सकते हैं। तो हम इसको डेस्कटॉप पर भी रखेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इंस्टॉल पर क्लिक करते ही इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। इसको थोड़ा टाइम लग सकता है तो हमें थोड़ा पेशेंस रख के वेट करना पड़ेगा। सो गाइज ये ऑलमोस्ट इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं आप मेरे डेस्कटॉप पे आ चुका है। सो गाइज ये इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि आपको प्रो यूज करना है या फिर आपको सिंपली जो फ्री वर्जन है उसको यूज करना है। तो हम सिंपली इसको नॉन कमर्शियल यूज के लिए यूज करने वाले हैं। तो उसके लिए आपको ऑलरेडी यहाँ पर नॉन कमर्शियल पर क्लिक होता है, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको कंटिन्यू कर देना है। हम कंटिन्यू करेंगे, फिनिश करेंगे। उसके बाद ये स्टार्ट हो गया। तो ये था हमारा VMware installation। इसके बाद अब हम देखने वाले VirtualBox का इंस्टॉलेशन। तो उसके लिए हम मूव करते हैं अपने क्रोम पर। के बाद यहाँ पर सर्च करते हैं VirtualBox।
आपको इसका डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको सिंपली गूगल पर जाकर VirtualBox टाइप करके सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आपको डाउनलोड्स में जाना है। आप अगर विंडोज़ यूज कर रहे हैं तो विंडोज़ होस्ट को डाउनलोड कर लें। अगर आप मैक ओएस यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ से मैक ओएस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आप लिनक्स यूज कर रहे हैं, सोलारिस यूज कर रहे हैं, सोलारिस इलेवन यूज कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर जो आपका जैसा ओएस है उसके हिसाब से आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारा विंडोज़ है, इसलिए हमने विंडोज़ पे क्लिक कर दिया। और यहाँ पर आप जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा। ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो मैं डाउनलोड इसको नहीं करूँगा। तो इसके बाद हम मूव करते हैं डायरेक्ट अपने डाउनलोड फोल्डर पर, जहाँ से हम इसको इंस्टॉल करना सीखेंगे। हम आ चुके हैं अपने डाउनलोड फोल्डर पे, तो हम यहाँ पर सिंपली इसको क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको रन करेंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, सिंपली यस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल, थोड़ा वेट करना। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर भी नेक्स्ट पर क्लिक करना है। और यहाँ से आप ब्राउज कर सकते हैं कि आपको किस फोल्डर में आपको ये VirtualBox रखना है। यहाँ से आप ब्राउज करके आप अपने VirtualBox को अपने हिसाब से किसी भी फोल्डर में रख सकते हैं। तो हमारा प्रोग्राम फाइल्स में ही रहेगा। उसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। तो ये जैसे कि मैंने पहले ही इंस्टॉल कर रखा है इसलिए यहाँ पर ऐसा दिखा रहा है, बट आपके सिस्टम में यहाँ पर प्रोसीड टू इंस्टॉल आएगा, तो आपको वहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको सभी सिस्टम्स डिफॉल्ट मिलेंगे, आपको सिर्फ नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर देना है। और अब जैसे कि मुझे VirtualBox ही यूज करना है तो मैं VMware को अनइंस्टॉल कर दूंगा। तो इसके लिए मैं अपने विंडोज़ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आने के बाद इसको अनइंस्टॉल पर क्लिक करूंगा तो मुझे ये डायरेक्टली रेंडर कर देगा कंट्रोल पैनल पर। उसके बाद मैं नीचे जाऊंगा और VMware को सर्च करूंगा तो यहाँ पर मुझे मिल गया। तो यहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शंस है, चेंज, रिपेयर और रिमूव का। तो मैं इसको रिमूव कर दूंगा, तो इस पर नेक्स्ट क्लिक करूंगा, उसके बाद रिमूव, उसके बाद ये रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइस ये देख सकते हैं आप, मेरे डिवाइस से ये रिमूव हो चुका है। अभी यहाँ से भी थोड़ी देर में रिमूव हो जाएगा। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, उसके बाद ये रिमूव हो चुका है। तो इसको मैं कट करता हूँ। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जहाँ पर हमने VirtualBox और VMware को इंस्टॉल करना सीखा। और अब अगले सेशन में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप काली लिनक्स को अपने VirtualBox में इंस्टॉल कर सकते हैं और उसको कैसे रन कर सकते हैं। So guys till then stay safe, stay secure, thank you.